खबर हनुमान गड़ से हैं जहां शरी अनपूर्णा अध्यात्मिक सेवा समीती की ओर से जनम दिन शादी की सालगिरा सहीत परिवार में खुशिक अन्यमोकों पर गो सेवा सही जरुतमन परिवारों की मदद करने के लिए शुरू की गई मुहिम से दूसरे लोग भी प्रेरि मंदिर परिसर में पोधार उपन किया साथ ही टाउन शहर में जरुतमन परिवारों के बच्चों को भोजन भी खिलाया गया दस मौके पर सरपंच रोहिस स्वामी ने कहा कि उनकी और से अपने जरम दिन के मौके पर गो सेवा स्वामनी वैप उधार उपन करना मात्र दिखा कि मौकों पर शराब पार्टियों में हजार रुपे बरबाद कर देते हैं उससे खुद के मन को भले ही कुछ देर के लिए शांती मिले लेकिन स्वास्त खराब होता है ऐसी पार्टियों का दूसरों को भी कोई फायदा नहीं होता है इसलिए खुशी के मौके पर जरुतमन कि मदद कर उनके साथ साजा करे वही शरी अनपूर्णा अध्यात्मिक सेवा समीती अध्यक्षि दुर्गा प्रसाज शर्मा वे प्रवक्ता प्रदीप पाल ने कहा कि उन्हें खुशी है कि समीती का गठन जिस उद्देश्य को लेकर किया गया वह सार्थक होता हुआ नजर लंबे समय से समासेवा के शेत्र में कारे करते हुए नजर आ रहे हैं इनमें जरुत मन परिवार की कर्णिया की शादी में सहयोग जरुत मन परिवारों को भोजन वित्रंट गो सेवा बजुर्गों की सेवा वे उनके लिए आवश्चक सामगरी उपलब्द करवाने सहीत अ जर मौके पर मौझूद रामिनों ने समीति वे सरपंच के स्पहल की सरहाना की है उन लोगों को प्रेसित करना है जो जनम दिन हो या सादी की सालघिरा ओड़ुक जो तो पहने चारचार रुपे की करते जलत पेसा यूज करते हैं नसा में पेसा यूज करते हैं उनसे मेरा निवेदन है कि वह तैसा में गोज़ंस की शेवा करें पेड़ पोदे लगाए और नसे से दूर रहकर जुरुत्मंद लोगों को भोजन वित्रन करें, बुजुरुगों का सम्मान करें, उनकी सेवा करें. हाँ, इसके बाद में हमारा माता बदरकाली मंदिर में पोदारोपन का प्रोग्राम है, उसके बाद हनुमानगड में चोटे-चोटे बच्चों को भोजन वित्रन का प्रोग्राम है.